Hey guys, welcome back to new video. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को लाइव प्रूफ के साथ ये सिखाने वाला हूं। अगर आपके पास एक एंड्रॉयड फ़ोन है, सभी के पास आजकल एंड्रॉयड फ़ोन होता है, तो अपने फ़ोन की मदद से कैसे प्रोफेशनल Telegram जैसा एक एंड्रॉयड ऐप बना सकते हैं, अगर आप सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए। और आप अगर इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचता रहे। दोस्तों बेसिकली ये वीडियो उन लोगों के लिए जिन लोगों के पास लैपटॉप या फिर पीसी नहीं है, जिन लोगों को कोडिंग करना नहीं आता है और अपने फ़ोन की मदद से विदाउट कोडिंग अपना एप्लीकेशन डेवलप करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए। एक और बात दोस्तों, अगर आप खुद का जेन्युइन एंड्रॉइड स्टूडियो से बना हुआ कोडिंग वाला एप्लीकेशन बनाना चाहते हैं, लाइक वीडियो स्टेटस, वॉलपेपर, शायरी, कोट्स एंड इमेज, ऐसा एप्लीकेशन आप, आप अगर बनाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर मिल जाएगा, आप मुझसे कॉन्टैक्ट करके बनवा सकते हैं। तो चलते हैं मेरे मोबाइल स्क्रीन पर, अब मैं आपको दिखाता हूँ कि अपने फ़ोन की मदद से कैसे Telegram app बना सकते हैं।
Behind closed doors, I'm a fool for your love.
दोस्तों आपके फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र तो होगा ही। सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। देन उसके बाद आपको सर्च बार में सर्च करना है ऐप गीज़र डॉट कॉम। आप दूसरे ब्राउज़र पर भी सर्च कर सकते हैं। देन उसके बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पर कॉर्नर में लॉग आउट का ऑप्शन दिख रहा होगा आपको। मैंने पहले से ही लॉगिन किया हुआ है इसलिए लॉग आउट दिखा रहा है। आपका लॉगिन किया हुआ नहीं होगा फर्स्ट टाइम, तो यहाँ पर लॉगिन कर लेना अपने गूगल अकाउंट से। देन इसके बाद आपको नीचे आना है स्क्रॉल करके और यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको create app for free. Then उसके बाद कुछ नया इंटरफेस खुल जाएगा इस तरीके का। स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर थर्ड नंबर ऑप्शन दिखेगा आपको मैसेंजर विथ वीडियो कॉल्स, ये वाला टेम्पलेट्स पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। दोस्तों वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिए और वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके इंटरनेट के स्पीड के हिसाब से लोडिंग लेकर के दूसरा पेज खुल जाएगा। दूसरा पेज कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। देन इसके बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आना है एंड नीचे आने के बाद आपको नेक्स्ट बटन दिख जाएगा, आपको सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद कुछ नया इंटरफेस इस तरीके का खुल जाएगा। यहाँ पर आपको कुछ चेंजेस करना है, एडिट वगैरह करना है आपके आपके मन मुताबिक। यहाँ पर एक्शन बार का कलर है ब्लू, यहाँ पर से आप कुछ भी कर सकते हैं। जैसे वहाँ पर क्लिक करेंगे बहुत सारा कलर सिस्टम खुल जाएगा, यहाँ पर से आप क्लिक करके आप आ, कुछ भी कलर चूज़ कर सकते हैं। नीचे एडिशनल कलर मिल जाएगा, इसको भी मैं पिंक कर देता हूँ। बैकग्राउंड कलर मिल जाएगा, यहाँ पर बैकग्राउंड मतलब जैसे ही आप Telegram खोलते हैं या फिर व्हाट्सअप खोलते हैं वहाँ पर थीम होता है जो भी कलर, वहाँ पर से आपका वो कलर हो जाएगा जो भी कलर सेट करना चाहेंगे, ठीक है ना। यहाँ पर बहुत सारा कलर वगैरह है, आप अच्छे तरीके से मैसेज का कलर, टेक्स्ट का कलर जो भी होगा चेंज कर लीजिएगा और एक बैकग्राउंड इमेज चूज़ कर लीजिएगा। बैकग्राउंड इमेज क्या होता है, मतलब जो भी कॉन्वर्सेशन होता है, चैट जहाँ पर होता है जिस सेक्शन पर, वहाँ पर उस बैकग्राउंड पर वो इमेज खुल जाएगा, जो भी इमेज सेलेक्ट करेंगे। आप अपना भी दे सकते हैं या फिर किसी और का दे सकते हैं या फिर आ, कुछ भी नहीं सकते हैं, सॉलिड कलर भी रख सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर से क्रॉप बटन पर क्लिक करके आपका सेट हो जाएगा। देन इसके बाद यहाँ पर इनेबल डायलॉग टैब जो है वहाँ पर आपको इनेबल कर देना है। सिंपली ये बॉक्स जो है इसको टिक कर देना है। देन इसके बाद थोड़ा सा आपको नीचे आना है, ये सारा जो सिस्टम है इसको टिक कर देना है, मतलब ये सारा फीचर्स आपके Telegram चैनल पर जो भी ऐप होगा, ऐप बनेगा Telegram app पर होगा। तो ये सारा इनेबल नहीं होगा तो इसको छोड़ देना है। देन इसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। सिंपली नेक्स्ट बटन पर क्लिक करने के बाद आपका नया इंटरफेस खुल जाएगा। नेक्स्ट बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऐप का नाम देना है। यहाँ पर अपने ऐप का कुछ भी नाम दे सकते हैं, Telegram दे सकते हैं, डेमो दे सकते हैं या फिर अपना नाम दे सकते हैं, कुछ भी दे सकते हैं। मैं यहाँ पर डेमो के पर्पज़ में दिखा रहा हूँ तो यहाँ पर डेमो नाम दे दूँगा। डेमो देने के बाद, नाम देने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे आपको आइकन देने को कहा जाएगा, मतलब आपके एप्लीकेशन का लोगो जो होता है 512 512 पिक्सल का साइज होना चाहिए। डिफ़ॉल्ट आइकन भी रख सकते हैं यहाँ से, या फिर कस्टम आइकन पर क्लिक करके कस्टम आइकन भी चूज़ कर सकते हैं अपने गैलरी से। आपके गैलरी पर जो भी आपने बनाया होगा आपने सेलेक्ट करके आप वहाँ से चूज़ कर सकते हैं, या फिर उसके बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। नेक्स्ट बटन पर क्लिक करने के बाद कुछ नया इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, आपका डिस्क्रिप्शन चेंज नहीं कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में कुछ नियम से वहाँ पर चेक कर सकते हैं। देन उसके बाद आपका जो भी सेटिंग वगैरह होगा आप चेंज कर सकते हैं। आप कंफर्मेशन के लिए एक बार चेक कर लीजिएगा। ऐप का नाम है, ऐप आइकन है, यहाँ पर से आप अगर दूसरा देना चाहें तो दूसरा दे सकते हैं कस्टम आइकन पर क्लिक करके। आपने देख लिया कि आपका सब कुछ सही है तो आप क्रिएट बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप क्रिएट बटन पर क्लिक करेंगे आपके इंटरनेट के स्पीड के हिसाब से लोडिंग लेगा और दूसरा पेज खुल जाएगा। जैसे ही आप क्रिएट बटन पर क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके का नया इंटरफेस खुल करके आपके सामने में आ जाएगा। अब इसके बाद आपका जो Telegram app है पूरी तरीके से बनकर रेडी हो चुका है। अब आपके ऐप को डाउनलोड भी तो करना है, कैसे डाउनलोड करना है बिल्कुल ईजी है। आप इस वीडियो को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए। यहाँ पर आपको साइड में डाउनलोड बटन दिख जाएगा, सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको एक नया ऑप्शन दिख जाएगा, मतलब नया एक पेज खुल जाएगा। थोड़ा सा नीचे आने के बाद एक ऑप्शन दिखेगा सेंड ऐप टू मेल, मतलब अपने ऐप को ईमेल के थ्रू भेज सकते हैं, अपने मेल पर वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हमें अपना ऐप को डाउनलोड करना है डायरेक्ट, तो थोड़ा सा नीचे आना है आपको। यहाँ पर नीचे आने के बाद एक क्यू आर कोड का ऑप्शन दिख जाएगा, मतलब क्यू आर कोड स्कैन करके किसी अदर फ़ोन पर भी डाउनलोड कर सकते हैं। अदरवाइज़ यहाँ पर नीचे एक लिंक मिल जाएगा डायरेक्ट डाउनलोड का। जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करते हैं आपके इंटरनेट के स्पीड के हिसाब से ये नया पेज खुल जाएगा और नया पेज खुलने तक आपको वेट करना पड़ेगा, थोड़ा सा लोडिंग ले सकता है आपका अगर इंटरनेट स्लो हुआ तो। इसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर भी दो ऑप्शन दिख जाएगा आपको, एक क्यूआर कोड स्कैन करके डाउनलोड करने को कहा जाएगा, एक डायरेक्ट डाउनलोड का बटन आ जाएगा। तो हमें डायरेक्ट डाउनलोड पर क्लिक कर देना है सिंपली।
जैसे ही आप डायरेक्ट डाउनलोड पर क्लिक करेंगे कुछ नया इंटरफेस खुल जाएगा इस तरीके से। यहाँ पर लिखा हुआ आएगा your download will automatically start in four seconds, मतलब चार सेकंड के अंदर आपका एंड्रॉयड फ़ोन में आपका ऐप ने जो बनाया है, आपने जो ऐप बनाया है चार सेकंड के अंदर ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएगा। तो थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना है। वेट करने के बाद कुछ नया इंटरफेस खुल जाएगा। लेकिन इससे पहले दोस्तों यहाँ पर हमारा ऐप जो डाउनलोड होगा उसके लिए ए पी के जनरेट होगा, बिल्डिंग होगा पहले। तो यहाँ पर बिल्ड हो रहा है, साइनिंग हो रहा है ऐप। तो यहाँ पर से कहा जा रहा है कि दो से पाँच मिनट तक समय लग सकता है यहाँ पर, लेकिन एक से डेढ़ मिनट में हो जाता है। तो यहाँ पर आपको एक से डेढ़ मिनट वेट करना है। दोस्तों कुछ देर वेट करने के बाद नीचे से कुछ इस तरीके का पॉपअप स्क्रीन आ जाएगा। यहाँ पर कहा जाएगा आपको कि क्या आप अपने ऐप को इंस्टॉल करना चाहते हैं, डाउनलोड करना चाहते हैं, तो ओके बटन पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप ओके बटन पर क्लिक करेंगे आपका ऐप डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। नीचे आप देख सकते हैं डाउनलोडिंग फाइल बावन पॉइंट चौदह एम बी का है और ऊपर नोटिफिकेशन बार में भी शो कर रहा है कि मेरा ऐप जो है डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। तो जितना देर तक डाउनलोड होता है यहाँ पर वेट करने लाएँ आपको। यहाँ पर वीडियो में थोड़ा पॉज कर लेता हूँ। देन इसके बाद ये देखिए मेरा ऐप जो है डाउनलोड हो चुका है और डाउनलोड होने के बाद कुछ इस तरीके से नोटिफिकेशन में आपको आ जाएगा कि आपका ए पी के जो है डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। तो मैंने जो एप्लीकेशन का नाम दिया था डेमो, उस नाम से ही डाउनलोड हुआ है। सिंपली आपको इंस्टॉल करने के लिए इस पर क्लिक करना पड़ेगा। आप जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको इंस्टॉल करने को कहा जाएगा आपका ऐप को। थोड़ा सा वेट करते हैं। यहाँ पर यहाँ पर कहा जा रहा है do you want to install this application, तो येस मुझे इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल बटन पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे कि आप सब देख सकते हैं दोस्तों, मैंने डेमो नाम दिया था और जो डिफ़ॉल्ट आइकन है मतलब लोगो डिफ़ॉल्ट ही छोड़ दिया था, मैंने कस्टम लोगो नहीं लगाया था। तो वही लोगो और वही नाम से मेरा ऐप जो है बन चुका है। अब मेरे फ़ोन पर इंस्टॉल हो रहा है। तो थोड़ा सा वेट करना है। ये देखिए इंस्टॉल हो चुका है। तो यहाँ पर ओपन मैं नहीं करूँगा, डायरेक्ट यहाँ पर डन कर लूँगा। आपको पहले दिखाऊँगा कि मेरे फ़ोन पर ये ऐप इंस्टॉल हो चुका है। तो जैसे कि आप सब देख सकते हैं ये डेमो नाम का फाइल जो है, डेमो नाम का एप्लीकेशन मेरे फ़ोन पर डाउनलोड हो चुका है, इंस्टॉल हो चुका है और डिफ़ॉल्ट आइकन जो रखा था जो लोगो वही है। अब मैं इसको प्रूफ के लिए आपको ओपन करके भी दिखा देता हूँ। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुल जाएगा इसका। आ, मतलब ये कुछ स्क्रीन दिखाया जाएगा स्टार्ट करने के पहले, तो ये सिंपली आपको करना पड़ेगा। देन इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा स्टार्ट मैसेजिंग का। स्टार्ट मैसेजिंग के आ, क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाएगा कि आप अगर लॉगिन करना चाहते हैं, मतलब जिस नंबर पर लॉगिन करना चाहते हैं अपना ऐप को, उस नंबर पर यहाँ पर लॉगिन कर लीजिए। यहाँ पर सिंपली टेन डिजिट का आपका जो भी मोबाइल नंबर होगा यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, मतलब टाइप कर दीजिए और यहाँ पर नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर दीजिए। देन इसके बाद आपने जो मोबाइल नंबर टाइप किया है उस पर एक ओटीपी आएगा। ओ टी पी फाइव डिजिट का होगा। ओ टी पी देने के बाद यहाँ पर सबमिट कर देना है। जैसे कि आप देख सकते हैं थीम का कलर मैंने जो रखा था वही कलर है और पिंक कलर रखा था मैंने नेविगेशन का सारा कलर वही सेम है। मैंने जो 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 सिस्टम किया था, मतलब आप भी जो जो सिस्टम करेंगे, जो कलर हिसाब से वहाँ पर चेंजिंग करेंगे, आपका भी ऐप बिल्कुल उसी तरीके से बन जाएगा। यहाँ पर मेरा ओटीपी था three one three eight zero.
देन इसके बाद आपको नाम देने को कहा जाएगा, first name and last name. तो सिंपली आपको अपना फर्स्ट नेम जो होगा अपना फर्स्ट नेम अपने हिसाब से दे देना है और अपना लास्ट नेम आपका जो होगा दे देना है। देन उसके बाद यहाँ से आप कैमरा बटन पर क्लिक करके आप अपना एक इमेज भी लगा सकते हैं, अपना प्रोफाइल पिक भी लगा सकते हैं। यहाँ पर एलो पर क्लिक करेंगे। देन उसके बाद फिर से आपको कैमरा पर क्लिक करना है और कैमरे से आप डायरेक्ट उठा करके आप लगाना चाहते हैं या फिर गैलरी पर से चूज़ करना चाहते हैं, वो आपकी मर्जी। देन इसके बाद यहाँ पर से आप एडिट वगैरह कर सकते हैं, क्रॉप एडिट फिल्टर यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद सेट करने के बाद आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर दीजिए और इसके बाद ओके बटन पर क्लिक करना है आपको। जैसे ही आप ओके बटन पर क्लिक करेंगे आपका ऐप जो है पूरी तरीके से ओपन हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं बिल्कुल प्रोफेशनल Telegram आपका ऐप बन चुका है, लेकिन इस ऐप को आप प्ले स्टोर पर अपलोड नहीं कर सकते हैं। ये टेस्टिंग पर्पज़ के लिए है। ऐप गीज़र से ये ऐप बना करके आप प्ले स्टोर पर अपलोड नहीं कर सकते हैं। आपको अगर जेन्युइन ऐप बनाना है एंड्रॉयड स्टूडियो का कोडिंग वाला, लाइक वीडियो स्टेटस हो गया, वॉलपेपर हो गया, या फिर शायरी हो गया, या फिर एजुकेशनल ऐप हो गया, कोई भी ऐप बनाना है आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे कांटेक्ट करके अपना ऑर्डर दे सकते हैं और अपना इनकम स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर से देखिए सारा Telegram का जो जो फीचर्स है सब कुछ आपको प्रूफ के रिगार्डिंग आपको दिखा देता हूँ। ग्रुप आप क्रिएट कर सकते हैं यहाँ से, अपना Telegram चैनल बना सकते हैं यहाँ से, और बाद बाकी जो भी मैंने चेंजेस किया था सब कुछ यहाँ पर ठीक ठाक है। दोस्तों इस एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन पर बिल्कुल प्रॉपर तरीके से यूज़ कर सकते हैं एंड अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं और सबको बता भी सकते हैं कि आपने एक नया Telegram app बनाया है, लेकिन इसको प्ले स्टोर पर अपलोड नहीं कर सकते हैं। ऐप गीज़र डॉट कॉम से एज ए टेम्पलेट बाय वहाँ से पूरी तरीके से Telegram app को मतलब कस्टमाइज़ कर सकते हैं, उसका theme, colour, background, text size, मतलब टेक्स्ट कलर वगैरह जो जो फीचर्स है सब कुछ चेंज करके अपने मन मुताबिक से कस्टमाइजेशन करके एक नया Telegram app हिसाब से इसको यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं Telegram का एक ओरिजिनल ऐप में जो जो फीचर्स होता है सारा फीचर्स यहाँ में सब कुछ सेम टू सेम मिल जाएगा। ये ऐप को आप पूरा कस्टमाइजेशन करके ओरिजिनल जो Telegram app है उस हिसाब से इसको यूज़ करके चला सकते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो पसंद आएगा तो एक लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा ये वीडियो, और चैनल पर आप अगर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching and love you all.